Hello everyone and welcome to Pentashots आज हम बात करने जा रहे हैं BJS 2023 के Semifinals के Day 1 के बारे में So बिना किसी देरी के? Let's go! आज हमें देखने मिला कि Semifinals में खेलने वाली सभी 32 टीम्स को 8-8 के 4 ग्रूपस में बाट दिया गया A, B, C और D और एक माच में हमें दो ग्रूप पार्टिसिपेट करते हुए दिखाए दिये माच विन इरांगल में खिला गया और यहां हमें ग्रूप B और ग्रूप C का मुकाबला देखने को बिला यहां पहला एलिमिनेशन हुआ लकनाव जायंस के डॉन का नाइट आउल्स के स्कोर्ट के हातो आला कि थोड़ी तेर बाद लकनाव जायंस ने नाइट आउल्स के स्कोर्ट को पुश किया लेकिन नाइट आउल्स ने बहतरीन गेम प्ले दिखाते हुए उन्हें बाहर का रास्ता दिखा कर इस मैच से एलिमिनेट होने वाली पहली टीम बना दिया आखिर में आमने सामने आए ग्लिच एक्स रीबॉन और टाइटन फॉर दे विन जिसमें जीत के ग्लिच एक्स रीबॉन ने निकाला अपने लिए पहला विनर विनर चकनेना पहले मैच की सिमापती के बाद टॉप पे रहे ग्लिच एक्स रीबॉन, 12 फिनिश पॉइंट, 15 पॉइंट और 27 टोडल पॉइंट के साथ इस मैच के एमवीपी रहे ग्लिच एक्स रीबॉन के रोमन ओजी मैच 2 में आमने सामने आए ग्रूप A और ग्रूप C और मैप रहा मिरा मार का काफी छोड़ी छोड़ी फाइट के बाद पहली मेजर फाइट हमें देखने को मिली टीम एमपायर और मेडल ईस्पोर्स के बीच जिसमें टीम एमपायर इस मैच से इलिमिनेट होने वाली पहरी टीम बनी आखिर में मुकाबला हुआ ग्लाडियेटर Z स्पोर्स और ट्रेबल मेकर्स के बीच जिसमें एक अच्छी फाइट के बाद ग्लाडियेटर Z स्पोर्स ने निकाला अपने लिए एक विनर विनर चकंडेना मैच के बाद टॉप पे रहे ग्लाडियेटर Z स्पोर्स, 9 फिनिश पॉंट्स, 15 पोजिशन पॉंट्स और 24 चूडल पॉंट्स के साथ इस माच के MVP रहे मेडल E स्पोर्स के टॉप डॉप डॉप मैच तरी खेला गया सैनॉक पे और यहां मुकाबला हुआ ग्रूप A और ग्रूप B में इस माच में सबसे पहले एलिमिनेट होने वाली टीम बनी और वाच जी स्पोर्स आकेर में Gladiators E स्पोर्स के डिल्टा पीजी के सामने थे The Big Brother E स्पोर्स के स्कॉड के 3 प्लेज और Blind E स्पोर्स के 2 प्लेज इस 3 वे फाइट को अपने Numbers Advantage के चलते Big Brother E स्पोर्स ने आसानी से जीत लिया और निकाला अपने लिए एक winner winner चकाने ना माच के बाद तॉप पे रहे Big Brother E स्पोर्स, 9 फिरिश पॉइंट्स, 15 पोजिशन पॉइंट्स और 24 सूडल पॉइंट्स के साथ इस माच के MVP रहे Gladiators E स्पोर्स के डिल्टा पीजी माच 4 में खेले Group A और Group D and the map was विकेंडी माच 5 में हमें Group B और Group D आपस में टकराते हुए दिखाई दिये मिरा मार मैप पे इस माच में सबसे पहले एलिमिनेट हुई Glitch X Reborn जिने Blood Rose E स्पोर्स ने बाहर का रास्ता दिखाया आखिर में एक 3-way fight हुई OR E स्पोर्स, Revenant E स्पोर्स और Growing Strong के बीच जिसमें Revenant E स्पोर्स के Apollo ने एक बहतरीन 1-V3 किया और Growing Strong को बाहर का रास्ता दिखाया इसके बाद Revenant E स्पोर्स ने OR के मैक्स को एलिमिनेट करके निकाला एक बहतरीन विनर विनर चिकने न मैच के points टेबल में टॉप पे रहे Revenant E स्पोर्स 11 finish points, 15 position points और 26 student points के साथ इस मैच के MVP रहे ORE स्पोर्स के मैक्स दिन का आखरी मैच हुआ Group C और Group D के बीच और Selected Map था Rangle इस मैच में हमें देखने मिली एक Drop Clash, TWM Gaming और Team Insane के बीच जिसमें Team Insane के हर्ष और आदी एलिमिनेट हो गए आखर में मुकाबला हुआ Night Owl और Growing Strong के बीच जिसमें Night Owls ने जीत के निकाला Winner-Winner चिकनेना मैच के स्कोरकार्ट में टॉप पे रहे Growing Strong 12 finish points, 12 position points और 24 student points के साथ इस माच के MVP रहे Growing Strong के God Bot आज का अवरॉल स्कोरकार्ट कुछ ऐसा रहा टॉप पे रहे Gladiators E-Sports, 29 finish points, 37 position points और 26 total points के साथ आज के PentaShot के लिए बस इतना ही कल मिलेंगे Semi Final के Day 2 के अपडेट्स के साथ इस वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूले हम से जुड़े रहने के लिए हमारे सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो करें आप हमेलियों को और टेश्ट पर भी फॉलो कर सकते हैं और E-Sports के बारे में अगर और बातचीत करनी हो तो हमारे Discord सबों को जॉइन के लीचिए हमारे platform को definitely visit करें इसके साथ मैं कहूंगा आपसे गुड़ बै और आपसे मिलूगा कल